बरेली की देलापीर मंदी में गुरुवार रात करीब 11 बज़े अचानक सी ब्लॉक में भी सुनाग लग दई इसके करीब 20 दुकाने जलकर रात हो गई इनमें रखे करीब 5 करोड के फल भी जलकर नस्थ हो गए आग पे चलते गेस सिलेंडर और इन्वर्टर की बैटरी फटने से तेज धमाके भी हुए पायर बिगेड ने तीन घंटे बाद आग बुझाने में सफलता हांसिल की डेला पीर मंडी के सी ब्लॉक में फल मंडी में गुरुबार रात 11 बचे अचानक ही आड़तों और दुकानों में आग लग गई आसपास मौझूद व्यापारियों और मज़ूरों ने आग बुझाने का प्रियाश किया लेकिन आड़त में प्लास्टिक की क्रेटें होने के कारण आग और जादा विक्राल होती गई सीओ थर्ड अनिता चोहान और तीन घानों के पुलिस भी मौके पर पहुँच गई भी बुलाई गई एक एक करके दमकल की चार गानियां मौके पर पहुँची आग से भारी नुक्सान हुआ है रात दो बज़े तक आग बुझाई जा सकी सब्जी मंडी एसोसियेशन के अध्यक्त सुजा और रह्मान ने बताया कि फ़ल मंडी में एक सब्सक्रा तक का अध्यक्त कैसे लगी ओतेक अलग है साइड तक किसी ने जीडि लगजी या चिगर लगजी पूरी साइड में सब्सक्राइड जगई लगब कितना नुक्सर होगा है पर अब करोड़ों में है अभी हम 10-11 विच्शा चाप से विलंगे रिगें कहां की मंडी केला ती यह सब्सक्राइब कर दो कि कि अधाब आगी लगए हमें पचली साड़े ग्यारा वजी तो हम घर से भाच किया है तो हमें देखा हमारा सारा माल पीवीजी जो सेवेबर सारा जड़ गया कितना नुक्सान हुआ है अभी जाद नुक्सान हमें जोरा नहीं है जाल माल काफी जर गया है कितनी दुकाने जल चीजी दुकाने साफ करी 15-16 दुकान जल रहे हैं पंदर सुब्सक्राइब कितने वजाग लगे जी रात में कल दस हुए हमें तो साड़े जारा वज़े तब कितने घुकान काने